हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। आज stock ने BREAKOUT दिया है और अगर stock अपने BREAKOUT के डायरेक्शन में मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में आपको एक काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं stock की। stock का नाम है जुबिलेंट फूडवर्क्स और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, रीजन को फाइंड आउट करते हैं एंड उसके बाद ये देखते हैं कौन से लेवल पर बाय कर सकते हैं, क्या हमारे स्टॉप लॉसेज होंगे और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ जिससे आपको भी काफ़ी आसान होगा समझने में। That means कि कोई भी इंडिकेटर नहीं, कोई भी ऑसिलेटर नहीं, सिंपल Price Action. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस stock ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक BREAKOUT देखने को मिल रहा है। That means कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल Pattern का BREAKOUT. एक चीज़ हम लोग यहाँ पर और ऐड करते हैं और वो है वॉल्यूम। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आज का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। तो इसका मतलब ये होता है कि जब भी प्राइस मूव कर रहा है and with increment in volume, तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again I am talking about probability not guarantee. तो इस बात को समझिए, अगर आपको स्टॉक मार्केट में कोई भी कहता है कि भैया ये मैं बोल रहा हूँ और यही होगा, not possible. तो इस बात को आप समझिए, जितना जल्दी समझेंगे उतने जल्दी आपके पैसे बनना शुरू हो जाएंगे। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock फाइव फोर्टी रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस हम लोग रखेंगे प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हम लोग रखते हैं प्रीवियस स्विंग हाई और हमारा फर्स्ट टारगेट आ रहा है डबल फाइव सेवन का, सेकेंड टारगेट हमारे पास आ रहा है फाइव एटी एट का एंड थर्ड टारगेट हमारे पास आ रहा है सिक्स ट्वेंटी का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.